हेलो एवरीवन, क्या हालचाल? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे से ट्रेड कर रहे होंगे। तो हमारे सबसे ज़्यादा लॉसेस कब होते हैं यार? देखो, हमारे सबसे ज़्यादा लॉसेस दो ही कंडीशन में होते हैं। सबसे पहले जब हमारा Risk management सही नहीं होता है और दूसरा जब हमारी Position Sizing सही नहीं होती है। तो इस वीडियो के अंदर मैं इन दोनों को सही करने के एक रामबाण इलाज दूंगा, आपको एक बाकायदा एक Calculator दूंगा जिससे आपको पता लग जाएगा कि हमको कितना रिस्क रखना चाहिए, कितना हमको टारगेट लेना चाहिए, कितनी हमारी क्वांटिटी होनी चाहिए, सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। और इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को एक बार जरूर लाइक करें और सब्सक्राइब करके रखें चैनल को ऐसी और वैल्यूएबल वीडियोस के लिए। चलो चलते हैं, मैं सीधा चलता हूं आपको अपने Calculator के ऊपर लेकर जो हमने बना के रखा हुआ है। तो अब हम आ गए हैं Calculator पे। अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे आपको सबसे पहले रो में नज़र आ रहा होगा लिखा हुआ है रिस्क पर डे, ठीक है, कि इस, ये आपको बताता है कि आपको एक दिन के अंदर कितना रिस्क लेना है। ठीक, जब आप मार्केट में ये सोच के आ जाते हैं ना कि भाई मेरे को आज इतना लॉस दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा लॉस नहीं दे सकता, तब आप सही मायने में जीतना शुरू करते हैं। जब आप ये सोच के आते हैं कि मेरे को खाली मार्केट से लेना है, तो ऐसे नहीं चलता बाबू, हमको देना भी पड़ता है। तो देने वाली मेंटालिटी पहले रखना। चलो ठीक, तो मैं कैपिटल यूज़ करता हूँ बीस हज़ार, ठीक है। अब इसके अंदर मेरे दिमाग में ये रहता है कि भाई मैं एक दिन के अंदर दो परसेंट का रिस्क लेने को रखता हूँ, सिर्फ मैं एक दिन में दो परसेंट रिस्क लूँगा, इससे ज़्यादा नहीं लूँगा। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है, वैसे भी Intraday के अंदर आपका रिस्क एक से लेके तीन परसेंट के बीच के अंदर ही रहना चाहिए Intraday के अंदर। चलो इसके पीछे का लॉजिक ये है कि दो परसेंट क्यों, अगर मैं लगातार लॉस भी करता हूं तो मेरे को कम से कम फिफ्टी डेज लगेंगे मेरे को अपनी पूरी कैपिटल ख़त्म करने में, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा दिन होता है। अगर पचास दिन लगातार मैं लॉस करूंगा तब जाके मेरा ट्वेंटी के ख़त्म होएगा, ठीक है। और ऐसा कभी नहीं होता है कि आपका भाई पचास दिन लगातार लॉस हो जाए, कभी भी ऐसा नहीं होगा। अब देखते हैं, मैं अपनी बात बताता हूँ, मैं बीस हज़ार कैपिटल यूज़ करता हूँ, ठीक। अब बीस हज़ार के अंदर मेरा क्या है कि मैं सिर्फ चार सौ रुपये का रिस्क एक दिन में रखता हूँ। अगर मेरा चार सौ रुपये का लॉस हो गया, मैंने ट्रेडिंग बंद कर देनी है, लैपटॉप बंद, कंप्यूटर बंद, अब हम करेंगे अगले दिन। सिंपल सी मेरी फिलॉसफी है। ये तो हो गया कि अगर चार सौ रुपये का मेरा रिस्क है, ठीक है। अब इसके बाद देखता हूँ कि मेरा, मेरा पर ट्रेड कितना रिस्क है। अब ये भी यहाँ पे लिखा है कि दूसरा सेक्शन आता है कि आपको एक दिन में कितने ट्रेड करने हैं। अगर ये भी आपके माइंड में पहले से क्लियर है कि भाई मेरे को एक दिन में इतना ट्रेड करना है तो बहुत अच्छा है, ठीक है। जैसे कि मान लो कि कई लोग होते हैं नहीं हमको एक दिन में पाँच ट्रेड करना है कम से कम, तो वहाँ पे क्या कर सकते हैं अपना, तुम यहाँ पे जाओ, यहाँ पर पाँच कर लो, भाई मेरे को एक दिन में पाँच ट्रेड करने हैं, तो क्या होगा कि आपका रिस्क पर ट्रेड यहाँ पे आपको नज़र आने लगेगा कि यह है कि आपको अस्सी रुपये का रिस्क सिर्फ एक ट्रेड के ऊपर रखना है, इसके ऊपर नहीं। अगर मेरा चार सौ रुपये का रिस्क पर डे है तो मेरे को अस्सी रुपये पर ट्रेड का लॉस रखना पड़ेगा, इससे ज़्यादा का लॉस मैं नहीं दे सकता। पर फिलहाल मेरा क्या है कि मैं जनरली क्या करता हूँ, मेरा रिस्क टू हंड्रेड रुपीज़ पर ट्रेड रखता हूँ, मतलब मैं एक दिन में दो ट्रेड करता हूँ, तो इसलिए दो सौ रुपये रिस्क पर ट्रेड होना चाहिए मेरा। अब इसके बाद देख लेते हैं, ये तो हो गया, हमको बता दिया कि हमको कितना रिस्क एक दिन में रखना चाहिए और कितना हमारा पर ट्रेड का लॉस होना चाहिए।
उसके बाद आपको नज़र आ रहा होगा risk reward, आपको किसी ट्रेड के ऊपर कितना risk reward लेना चाहिए। अगर मान लो कि कोई आप सेटअप का या फिर कोई स्ट्रेटजी आप फॉलो करते हो, उससे अकॉर्डिंग आपको वन रेशो वन अगर risk reward लेना है तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे नीचे नंबर चेंजेस होते हुए नज़र आ रहे होंगे इस एरिया में, टारगेट में, ठीक है। तो अगर मान लो कि नहीं, आपको अगर दो लेना है तो आप दो भी ले सकते हो, वो आपकी आपकी स्ट्रेटजी के ऊपर डिपेंड करता है, आपके सेटअप पर डिपेंड करता है कि वो सेटअप किस तरीके से काम करता है, ठीक। चलो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टेबल की ओर। यहाँ आप देख पा रहे होंगे, आपको नज़र आ रहा होगा entry type, entry, stop loss, difference, risk per trade, position sizing, risk target as per risk reward और फंड, ठीक है। ये आपको सात ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, जिसमें देख पा रहे होंगे यहाँ पर लिखा है एंट्री टाइप, आपको बाय करना है या सेल करना है, अलग अलग है। मान लो कि आपने किसी ट्रेड के अंदर बाय साइड में एंट्री करी है सौ रुपये की एंट्री प्राइस पे और आपका स्टॉप लॉस है नब्बे रुपये, तो डिफरेंस कितना होता है इन दोनों के बीच में, दस रुपये का। तो आपका रिस्क कितना है, जैसे कि मान लो मेरा है, मैं दो सौ रुपये रिस्क लेता हूँ, दो सौ रुपये मेरा रिस्क पर ट्रेड हो गया, तो पोजीशन साइज, Position Sizing कितनी बनती है, बीस क्वांटिटी। हमको सिर्फ बीस क्वांटिटी ही लेनी है और मेरा टारगेट कितना, मान लो कि मेरी कोई सेटअप है जो वन रेशो टू तक के लिए एलिजिबल है, तो मेरे को एक सौ बीस रुपये उसके अंदर से जैसे ही प्राइस एक सौ बीस जाए मेरे को उसमें से स्क्वायर ऑफ कर देना है और एक सौ बीस लेके हट जाना है। और मेरा फंड कितना यूज़ होने वाला है, दो हज़ार मेरा फंड यूज़ होएगा। अब देखते हैं कि Position Sizing इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। मेरे पास तो भाई बीस हज़ार कैपिटल पड़ी थी, तो बीस हज़ार के अंदर मैं सिर्फ दो हज़ार का यूज़ कर रहा हूँ। क्यों? कि चाहूँ तो मैं भाई सौ क्वान्टिटी ले सकता हूँ, पर उससे क्या होगा, मान लो कि मैंने सौ क्वान्टिटी ले ली, ठीक है, और अब क्या होगा कि मेरा risk reward कितना हो जाएगा, देख सकते हैं डिफरेंस दस का है। अगर मेरा अब ऐसा लगता है तो दस दामा हज़ार, ठीक है, मतलब कि सौ दामा हज़ार, तो मेरा कितना रिस्क जाएगा, हज़ार रुपये, और मेरा रिस्क अभी कितने का है, दो सौ रुपये का। देख सकते हैं कि मेरा अगर ये मान लो कि एस एल हिट कर देता मेरा, तो कितने मेरे एक बार में सिर्फ एक हज़ार फट से चले जाते, कुछ नहीं पूछता वो, हज़ार लेके चला जाता। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर मेरा कैपिटल पे दो सौ रुपये का रिस्क है एक ट्रेड के ऊपर, तो मेरे को बीस क्वांटिटी ही लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है। नहीं तो अगर ज़्यादा लिया तो वो मेरे एक हज़ार लेके चला जाएगा, मेरे दो दिन के, दो क्या ढाई दिन के मेरे सारा का सारा लेके चल जाएगा। मेरा पूरा रिस्क खाली चार सौ रुपये एक दिन का होता है, वो एक हज़ार लेके चला जाएगा एक ट्रेड के ऊपर, ठीक है। इसलिए ये मेरा इंपॉर्टेंट है कि मैं, मेरे पास पैसे तो पड़े थे, पैसे की कमी नहीं थी, पर क्या हुआ कि Position Sizing गलत थी। और यही होता है मोस्टली लोगों के साथ, उनके सोचते हैं मेरे पास पैसे तो मेरे पास पड़े हुए हैं, तो छोड़ो बड़ी क्वांटिटी में सामान उठा, अगर ऊपर जाएगा तो अच्छा भला अच्छा जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं जो हमको देख के रखनी होती है। ऊपर जाएगा तब तो मान लो फ़ायदा होता ही मेरा, अगर मैं सौ क्वांटिटी उठाता और दो सौ बीस रुपये ऊपर गया है इस प्राइस, तो मेरे को दो हज़ार का फ़ायदा हो जाता, बिल्कुल हो जाता। पर, पर क्या ये नहीं होता कि भाई अगर घूम जाता तो मेरे एक हज़ार का लॉस भी हो जाता, तो वो भी तो देखना पड़ेगा।
ठीक है, ये हो गया हमारा बाई साइड में इस तरीके से काम करता है। चलो अब देखते हैं सेल साइड में किस तरीके से है। सेल साइड में अगर देखेंगे तो मान लो कि मैंने सौ रुपये पे ही एंट्री करी है और मेरा स्टॉप लॉस क्या होगा, सेल साइड में स्टॉप लॉस होएगा मेरा ऊपर एक सौ पाँच रुपये पे मेरा एसएल होगा, पाँच रुपये का डिफरेंस है और दो सौ रिस्क मेरा पर ट्रेड है, चालीस क्वान्टिटी अब मेरे को उठानी चाहिए और नब्बे रुपये जब प्राइस जाए तो मेरे को वहाँ से बाहर हो जाना चाहिए। सौ रुपये पे एंट्री करी है, नब्बे रुपये जैसे ही जाए और मेरा फंड कितना यूज हो रहा है, चार हज़ार। चलो अब चलते हैं chart के ऊपर, मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम काम कर रहे हैं इसको। अगर आप देखेंगे ये हमारा टाटा मोटर का chart है Intraday के टाइम फ्रेम पे पंद्रह मिनट के, आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा। मान लो कि हमारी एंट्री हमने यहाँ करनी है, देख सकते हैं हम एक टूल यूज़ करने हैं हमने, वो टूल है ये रहा लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन। यहाँ हम लोग लॉन्ग पोजीशन बनाने वाले हैं। तो मान लो कि ये रहा मेरा रिस्क यहाँ पे, ठीक है, इस जगह पे मेरा रिस्क है, देख पा रहे होंगे। तो ये मेरी एंट्री कितने पे हो गई, यहाँ लिखा हुआ आ गया चार सौ चार पॉइंट पंद्रह और मेरा एसएल कहाँ होगा, एसएल मान लो कि मैं लास्ट स्विंग पे लगा देता हूँ, तो एसएल कहाँ पे हो गया, चार सौ तीन रुपये दस पैसे पे एसएल हो गया। अब मेरा क्या, मेरा सेटअप है, बोल रहा है कि वन रेशो टू मेरे को लेना चाहिए, तो ये हो गया वन रेशो टू, ये हो गया मेरा वन रेशो टू। अब देख सकते हैं कि डिफरेंस कितना आ रहा है, नीचे है एक पॉइंट जीरो पाँच रुपये का फ़र्क है। अब मैं क्या करूँगा, मेरे पास यहाँ नीचे ऑप्शन है एक और मैंने बना के रखा है एसएल और क्वांटिटी। सिंपल आप सिर्फ पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन करो और आपको वो क्वांटिटी दे देगा। आपको ये यहाँ पे पहले फिल करके रखना है कि भाई दो सौ रुपये का रिस्क होना चाहिए। सिंपली आप जाएंगे, भाई मेरे कितना रिस्क है, वन पॉइंट जीरो फाइव रुपीज़ का रिस्क है। अब मेरे को यहाँ पर वन नाइन्टी वन क्वान्टिटी में टाटा मोटर्स की ले सकता हूँ और one ratio one ratio two का मेरा risk reward है। तो जैसे ही प्राइस यहाँ पर जाए, मतलब कि चार सौ छः पॉइंट पच्चीस पर जाए, मेरे को वहाँ से एग्जिट हो, उससे फिर उसके बाद फ़र्क नहीं पड़ता प्राइस इतनी ऊपर गई या कितनी ऊपर गई। हाँ, इससे अगर आप इसको भी लेना चाहते हैं तो वो ट्रेलिंग करके हम बिल्कुल एसएल ट्रेल करके ले सकते हैं, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है। अगर आपको समझना है तो आप हमको कॉन्टैक्ट करें, मतलब कि कमेंट करें, ताकि मैं आपको वो भी बता सकूं। चलो अब मैं देखता हूँ कि कितने के हमको पैसे लग जाते हैं। अगर हमको क्या बाय करना था, कितने पे हमारी बाइंग थी, लेट्स चेक इट आउट. चार सौ तीन नहीं, कितना है ये, चार सौ चार पॉइंट पंद्रह पे हमारी बाइंग आई है इसके अंदर, चार सौ चार पॉइंट पंद्रह। लेट्स चेक इट आउट, चार सौ चार पॉइंट पंद्रह और चार सौ कितना था चेक कर लेते हैं एक बार, चार सौ तीन पॉइंट दस, ठीक है, चार सौ तीन पॉइंट दस। कितना फ़र्क है, वन पॉइंट जीरो फाइव, दो सौ रुपये रजिस्टर्ड है, एक सौ नब्बे हमको लेना चाहिए था Position Sizing, वही एक सौ इक्यानवे यहाँ पे आ रहा है, थोड़ा सा फ़र्क है, ठीक है। एक सौ नब्बे क्वान्टिटी हमको उठानी चाहिए। अब हमारा risk reward कितना होना चाहिए, ये रहा हमारा टारगेट, और हमारा देख सकते हैं फंड कितना लगने वाला, फंड हमारा लगने वाला है छिहत्तर हज़ार नौ सौ इक्यासी रुपये। अब ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, इतना फंड हमारे पास तो है ही नहीं, इतना फंड हम कैसे यूज़ करेंगे, हमारे पास फंड तो सिर्फ बीस हज़ार ही है।
तो उसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, अब हमको अपना रिस्क और कम करना पड़ेगा। दो सौ रुपये रिस्क हम नहीं ले सकते पर ट्रेड के ऊपर, हमको क्या करना पड़ेगा, अपने रिस्क को सौ रुपये कर सकते हैं। सौ करके देखेंगे तो कितना लग रहा है, अभी भी चौंतीस हज़ार लग रहा है, मतलब अभी हम अभी भी हम नहीं ले सकते। सत्तर रुपये करेंगे तो जाके छब्बीस हज़ार रुपये, छब्बीस हज़ार भी हमारे पास नहीं है, क्या करें, बीस पचास रुपये करेंगे, हाँ पचास रुपये अगर हम लोग लेंगे पर ट्रेड के अंदर तब जाके कहीं ये हमको लेने देगा, ठीक है। मतलब फिर हमको सिर्फ सौ ही रुपये लेकर खुश होना पड़ेगा कि भाई सौ रुपये ही आएंगे। नहीं तो आप Intraday में अगर मार्जिन यूज़ करना चाहते हैं तो आप मार्जिन यूज़ करके भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम में मैं ये एक्सेल शीट अभी प्रोवाइड कर देता हूँ, अभी लाइव ही प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसे कि देख पा रहे होंगे ये रहा, ये रहा Risk Management, मैं अभी यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक, ये सेंड कर दिया है। आप जाके यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप जाके यहाँ पे ये एक्सेल शीट को एक्सेस कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। और सेम एज सेल साइड में मैंने बता दिया। और नीचे वाला मैं खासकर नीचे वाला ज़्यादातर यूज़ करता हूँ, क्योंकि मेरे को यहाँ सिंपल सा क्लियर है कि भाई मेरा रिस्क अगर मान लो दस रुपये का है तो मेरे को क्या पाँच क्वांटिटी लेनी पड़ेगी अगर पचास रुपये का रिस्क है तो। मेरा अगर रिस्क दो सौ रुपये का है तो क्या मेरे को दस रुपये का रिस्क है तो बीस क्वांटिटी लूँगा, सिंपल। आठ, आठ का है तो पच्चीस क्वांटिटी, और वही एक सौ, जैसे कि हमने यहाँ देखा एक सौ इक्यानवे, तो एक सौ इक्यानवे, एक सौ इक्यानवे क्वान्टिटी लूँगा। हाँ अगर कैपिटल कम है तो उसको भी देखना पड़ेगा भाई कितने, फिर मैं सारी कैपिटल भी यूज़ कर लूँगा तो पर फिर भी मेरा रिस्क पूरा नहीं जाएगा, ठीक है। Intraday में अगर आप यूज़ करेंगे तो आप Intraday के अंदर इसको एक सौ इक्यानवे क्वान्टिटी ले सकते हैं, क्योंकि हमको फाइव एक्स का लेवरेज मिल जाता है इसलिए। तो ये हमारा हो गया था risk reward. अब देखते हैं, मान लो कि एक हमारे पास एक और ऑप्शन है शॉर्ट टाइप का, इसको, इसको बताता हूँ टूल को आपको यूज़ कैसे करना है। शॉर्ट पोजीशन, मान लो कि आपको कोई पोजीशन शॉर्ट करनी है, आपने यहाँ देखा कि हैमर है, हैमर पे आपने शॉर्ट किया, ये आपका एसएल हो गया जस्ट इसका हैमर का हाई, ठीक, इन्वर्टेड हैमर का, और आपको वन रेशो टू लेना है इसके अंदर, ठीक है। तो ये आपने यहाँ पे पुट किया हैमर के लो के ऊपर और इसके हाई के ऊपर आपने एसएल लगाया, और ये वन रेशो टू के लिए ये रहा हमारा जो दो लिखा है ना, ये, ये हमारा risk reward होता है। अगर आप नीचे लाएंगे तो वो बढ़ेगा, देख रहे हैं दो पॉइंट तीन हो चुका है, तो इस तरीके से वो बढ़ेगा घटेगा, इस चीज़ को हमको देखना है। जैसे ये वन रेशो टू आया भाई ठीक है, वन रेशो टू आया, आप देख सकते हो ऊपर जो रेड कलर में है ये आपको बताएगा कितने पॉइंट का आपको एसएल रखना है, वन पॉइंट वन फाइव पॉइंट का आपको एसएल रखना है। आप जस्ट जाएंगे वन पॉइंट, सॉरी, वन पॉइंट वन फाइव का एसएल रखेंगे तो आपको वन सेवेंटी फोर क्वान्टिटी आप टाटा मोटर्स की ले सकते हैं और वन रेशो टू दिक्कत देख सकते हैं। वही मान लो कि आप कोई पोजिशनल के अंदर कोई बाय कर रहे हो, ठीक है, मान लो कि पोजिशनल की अगर बात कर ली जाए तो देखते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे।
अगर आप पोजिशनल देख रहे हो, मान लो कि आपको यहाँ बाय करना है और आपका यहाँ एस एल है तीन सौ इक्यासी पॉइंट तीस रुपये एस एल है और आप बाइंग कर रहे हो आप इस जगह पे, सपोज इस जगह बाय कर रहे हैं तीन सौ नब्बे पे, तीन सौ नब्बे बाय कर रहे हैं, तीन सौ इक्यासी रुपये आपका एस एल है। तीन सौ नब्बे पे बाय किया है और तीन सौ इक्यासी आपका एस एल है, सॉरी नौ सौ हो गया, तीन सौ इक्यासी आपका एस एल है। तो कितना नौ रुपये का डिफरेंस है आपके पास, दो सौ रुपये का रिस्क है। बाईस क्वांटिटी आपको लेनी चाहिए बस, आप इससे ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेंगे, आप सिर्फ इतनी ही क्वांटिटी बाईस क्वांटिटी के अंदर ही ट्रेड करेंगे। हाँ ये होता है कि भाई कि हमको स्विंग ट्रेडिंग के अंदर चाहे पोजिशनल के अंदर हमको one risk one risk reward हमारा वन रेशो वन ना हो गया, कई बार तीन होता है, तो हम टारगेट को अपने बड़ा रख सकते हैं पर पोजीशन अपनी साइजिंग को नहीं खराब करेंगे। पोजीशन, position sizing हमारी उतनी ही रहेगी जितना हमारा रिस्क डिफाइन है, ठीक, इस बात का ध्यान रखना। ओके, और फंड हमारा कितना लगने वाला है, मात्र छियासी सौ रुपये हमारा फंड लगेगा। तो बस फिर आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि आप अपने रिस्क को किस तरीके से डिफाइन कर सकते हो, कितना आप रिस्क पर ट्रेड रख सकते हो, कितना आपको risk reward लेना चाहिए, वो आपके सेटअप के ऊपर है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी मैंने एक वीडियो बनाए रखी है, ये रही हमारी स्ट्रैटेजी वाली वीडियो, आप जा जाके चेकआउट कर सकते हैं। ये स्ट्रैटेजी बहुत बढ़िया काम करती है, एक नंबर जादू की तरह है ये, जाके देखना बहुत मज़ा आएगा। और जिस risk reward आप अपना सही से मैनेज करें और बाइंग सेलिंग करें, कोई करे कुछ भी करे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं ज़्यादातर इसको बस यूज़ करता हूँ कि भाई पाँच पॉइंट का एसएल है, दस पॉइंट का एसएल है, उतना लगा के हम लोग क्वांटिटी को कितनी क्वांटिटी हमको लेनी चाहिए, सिंपल बस इस लाइन के अंदर आपको पूरा आसानी से पता लग जाएगा। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल करो सब्सक्राइब, ताकि ऐसी और भी वीडियोस के लिए मेरे को मोटिवेट मिले, मैं और वीडियो बनाऊँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तुरंत, जब तक के लिए good bye, thanks for watching.